Hello friends, welcome to Real Chemistry Concept Capsule series. आज हम देखने वाले हैं केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट Dipole moment. अब Dipole moment ये वर्ड क्या है, तो ये वर्ड एक्सप्लेन करने के लिए अभी मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि कोई भी अगर बॉन्ड कोवैलेंट है, कोवैलेंट बॉन्ड यानी कि bond form by the sharing of electron, यानी कि यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है उसका शेयरिंग होगा, यानी कि पार्टनरशिप होगी। तो अगर कोई भी कोवैलेंट बॉन्ड है उसके अंदर जो भी पार्टनरशिप वाले जो एटम है, अगर उनके बीच में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस होगा, कोई पार्टनरशिप वाले जो एटम है उनके बीच में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस होगा, जैसे कि एग्जांपल HCl, क्लोरीन की वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है, 1 2 3 4 5 6 और 7, और हाइड्रोजन की वैलेंस शेल में 1 इलेक्ट्रॉन है। अब देखिए यहाँ पे कि मैंने ये जो दो इलेक्ट्रॉन है बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन, यानी कि जो बॉन्ड पेयर है उसमें एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का था और एक क्लोरीन का था, मैंने वो इलेक्ट्रॉन ऑलमोस्ट क्लोरीन की साइड ड्रॉ किया है। उसका मीनिंग कि क्लोरीन जो है वो ज्यादा पावरफुल है, यानी कि वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है एज कंपेयर टू हाइड्रोजन, यानी कि क्लोरीन क्या करेगा, जो अट्रैक्ट, जो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उसको अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, और अट्रैक्ट करने की जो वो कैपेसिटी है, जो टेंडेंसी है, उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। नाउ अब यहाँ पे देखिए कि क्लोरीन टोटली दोनों इलेक्ट्रॉन गेन नहीं कर सकता, हाइड्रोजन का ये जो डॉट वाला इलेक्ट्रॉन है वो गेन नहीं कर सकता, रीजन क्योंकि बॉन्ड कोवैलेंट है। लेकिन due to electronegativity difference ये जो शेयर्ड पेयर है वो थोड़ी सी राइट साइड यानी कि क्लोरीन की साइड रहेगी, यानी कि उसके साइड घूमने के लिए वो ज्यादा टाइम स्पेंड करेगी, यानी कि ये जो बॉन्ड है वो थोड़ा सा आयोनिक बन गया, यानी कि क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन गेन किया लेकिन पार्शियली, होल नहीं, पार्शियली गेन किया, और हाइड्रोजन ने पार्शियली लूज किया, तो जो गेन करेगा उसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज होगा और हाइड्रोजन जो लूज करेगा उसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव। लाइक NaCl, NaCl में क्या हो रहा है, सोडियम और क्लोरीन में क्लोरीन बहुत पावरफुल है, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, दैट्स वाई वो टोटली एक इलेक्ट्रॉन जो सोडियम का है उसको गेन करेगा, यानी कि क्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज और सोडियम जो बहुत कम पावरफुल है, जो मेटल है वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, यानी कि होल इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, यानी कि यहाँ पे पॉजिटिव। इसलिए ये बॉन्ड परफेक्टली आयोनिक है, लेकिन ये बॉन्ड परफेक्टली आयोनिक नहीं है, ये बॉन्ड पार्शियली आयोनिक है। रीजन क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस इससे कंपेयर में, इस NaCl की कंपेयर में थोड़ा सा कम होगा, यानी कि कोवैलेंट बॉन्ड के अंदर थोड़ा सा पार्शियली आयोनिक बॉन्ड डेवलप हो गया, आयोनिक कैरेक्टर डेवलप हो गए, टोटली आयोनिक कैरेक्टर नहीं, पार्शियली आयोनिक कैरेक्टर डेवलप हो गए। और कोई भी कोवैलेंट बॉन्ड है, अगर आपको उसके अंदर आयोनिक कैरेक्टर फाइंड आउट करना है, आयोनिक कैरेक्टर यानी कि वो बॉन्ड कितना आयोनिक है, कम आयोनिक है, ज्यादा आयोनिक है। तो आयन कोवेलेंट बॉन्ड के अंदर अगर आपको आयोनिक कैरेक्टर फाइंड आउट करना है तो वो फाइंड आउट करने के लिए ये जो क्वांटिटी है उसको बोलते हैं Dipole moment. तो dipole moment is a vector quantity. Vector quantity ये क्वांटिटी है लेकिन वो पर्टिकुलर डायरेक्शन के ऊपर डिपेंड है। तो dipole moment is a vector quantity which give idea about the ionic character in covalent bond. और यहाँ से कितना आयोनिक कैरेक्टर है वो भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो Dipole moment की जो इक्वेशन होगी, Dipole moment को हम Chemistry में म्यू लिखते हैं, तो mu is equal to Q आपको मोड में लिखना है, और दो चार्ज है यानी कि ये दोनों न्यूक्लियस है, उसके बीच का जो डिस्टेंस है यानी कि डी, वो आपको यहाँ पे रखना है, और ये चार्ज वो आपको मोड में रखना है, यानी कि वो पॉजिटिव निकल के ही बाहर आएगा। तो फिर से Dipole moment की इक्वेशन कौन सी है, charge into distance. Charge generally ESV में मेजर करता है और डिस्टेंस जनरली सेंटीमीटर में मेजर करता है। ओके फ्रेंड्स, तो फिर से Dipole moment क्या है, तो कोई भी कोवेलेंट बॉन्ड है उसके अंदर जो पार्टिसिपेटिंग जो एटम है, अगर उनके बीच में अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा तो वो बॉन्ड पार्शियली आयोनिक बनेगा, तो यानी कि उसके अंदर आयोनिक कैरेक्टर डेवलप हो गए। तो ये जो आयोनिक कैरेक्टर डेवलप हुए वो मुझे मेजर करना है। जैसे अगर यहाँ से कोई डिस्टेंस पे बहुत दूर कोई प्लेस है तो कितना दूर है, नजदीक है, तो उसके लिए हम किलोमीटर मेजर करते हैं। ये, ये रिमोट है वो ज्यादा हैवी है, ये पेन ज्यादा हैवी है, उसके लिए हम क्या मेजर करते हैं, वेट मेजर करते हैं। वैसे ही ये मॉलिक्यूल पोलर कितना है, कम पोलर है, ज्यादा पोलर है दूसरी की कंपेयर में, तो उसके लिए हम मेजर करते हैं Dipole moment, यानी कि हम पोलारिटी मेजर करते हैं। Dipole moment से हम कोई भी मॉलिक्यूल की पोलारिटी मेजर करते हैं। तो पोलारिटी यानी कि partial positive and partial negative charge. और पार्शियल पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्यों डेवलप होता है, because due to electronegativity difference. तो Dipole moment में आपको अभी तो यहाँ पे एक सिंगल बॉन्ड है, तो यहाँ पे जो वेक्टर है Dipole moment का, उसकी डायरेक्शन पॉजिटिव एंड से स्टार्ट होगा और नेगेटिव एंड तक जाएगा, यानी कि Dipole moment की direction from positive charge to negative charge रहेगी। ओके फ्रेंड्स, आपको समझ में आ रहा है? अगर कोई भी मॉलिक्यूल है तो अगर आपको उसका Dipole moment find out करना है तो उसमें जितने भी बॉन्ड है या जितनी भी लोन पेयर है वो सबका आपको वेक्टर सम करना पड़ेगा। यानी कि वेक्टर सम करने के बाद जो रिजल्टेंट Dipole moment मिलेगी, अगर वो इक्वल टू, फिर से रिजल्टेंट Dipole moment अगर इक्वल टू जीरो है तो वो मॉलिक्यूल को हम बोलते हैं नॉन पोलर।
फिर से यहाँ पे एक ही बॉन्ड है, ऐसे बहुत सारे बॉन्ड हो सकते हैं, सबकी आपको Dipole moment मेजर करके यानी कि वेक्टर सम करना है, और वेक्टर सम करने के बाद अगर आपको रिजल्टेंट Dipole moment है, अगर उसका आंसर जीरो मिला तो ये नॉन पोलर है। अगर रिजल्टेंट Dipole moment का answer not equal to zero मिला यानी कि ग्रेटर, ग्रेटर देन जीरो मिला तो वो मॉलिक्यूल पोलर रहेगा। ओके फ्रेंड्स, आपको Dipole moment का बेसिक कंसेप्ट समझ में आ रहा, आ रहा होगा। Thank you friends, thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन के अंदर लिख दीजिए आपके कमेंट्स।